Hello, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। और इस टाइम जो है रात का बज गया है सात, तो सात बज चुके हैं और हमने यहाँ पे सुबह के टाइम भिगोई थी दाल उड़द की और साथ में थोड़े से राजमा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्या बनाने जा रहे हैं। तो हम बनाने जा रहे हैं दाल मखनी। तो इसके लिए हमने इसको भिगो के रख दिया था। तो अच्छे से इसको साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद इसमें डालेंगे पानी और नमक, साथ में खड़े मसाले डालेंगे, तो तेज़ पत्ता डालेंगे और दालचीनी डालेंगे। अब इसमें जाएगा लहसुन। तो हमने यहाँ पे पाँच लहसुन लिए हैं, खड़े हैं, ये भी डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। आप इसमें चाहें तो रिफाइंड भी डाल सकते हैं, तो हमने यहाँ पे घी डाला है। अच्छा, जो पानी है वो सिर्फ इतना होना चाहिए कि दाल अच्छे से भीगी रहे। और फिर इसको तेज़ आंच पे हम पकाएंगे एक सीटी आने तक, फिर इसको धीमा कर देंगे। धीमे धीमे इसको चार सीटी आने तक इसको पकाएंगे, क्योंकि इसमें टाइम बहुत लगता है और राजमे में भी टाइम लगता है। तो अच्छा, चलिए ये सब तो हो गया। अब यहाँ पे हमने लिया है अदरक। अदरक को हमने छील लिया है और साथ में लेंगे लहसुन। तो लहसुन को भी हमने सुबह ही छील लिया था ताकि टाइम वेस्ट ना हो और आराम से जल्दी से बन जाए, क्योंकि लहसुन में बहुत टाइम लगता है। और सीटी भी आ चुकी है। अब यहाँ पे हम टमाटर को पीसेंगे। प्याज को भी हमने छील लिया है और इसको भी बारीक चॉप कर लेंगे। पहले नंबर हम टमाटर को कट करके इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो चलिए, हमारी ये सारी तैयारी तो हो चुकी है। अब हमारी दाल जो है, दाल भी पक गई है अच्छे से। अब इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तो तो इनको मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें चना की दाल भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर राजमा डाला है। तो इसको अच्छे से मैश कर लेंगे और एक साइड रखेंगे कढ़ाई और उसमें डालेंगे थोड़ा सा घी और साथ में बटर। तो हमने यहाँ पे तेल का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है, इसमें घी डालेंगे तभी अच्छी दाल बनेगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगी। तो हमने इसमें जीरा डाला है और जीरा डालने के बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अब इसको अच्छे से चलाएंगे और फिर इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। अब बारीक कटा हुआ हमने जो प्याज है चॉपर से चॉप कर लिया था, तो बारीक बिल्कुल हो गया। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने देंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्च और इसको बीच में से, हरी मिर्च को बीच में से ही काट कट कर लेंगे और इसमें डाल देंगे। अब मसाले जाएंगे तो मसालों में धनिया पाउडर डालेगा, जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं वही जाएंगे। तो धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और साथ में हल्दी। तो हल्दी और गरम मसाला ये सारे जाएंगे। तो हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और लाल मिर्च नहीं डाली है, क्योंकि हरी मिर्च पड़ी हुई है तो इसलिए हमने लाल मिर्च नहीं डाली है। अब इसमें टमाटर प्यूरी डाल देंगे और डालने के बाद इसको पकाएंगे तेल छोड़ने तक, इसको अच्छे से पका लेंगे। तो अगर टमाटर को गलाना है तो उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, साथ में हमने थोड़ी सी हरी धनिया भी डाल दी है। इसको अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें जो दाल है वो डाल देंगे, फिर दाल को लगातार चलाते रहेंगे और मैश करते रहेंगे। अगर आपको दाल गाढ़ी लग रही है तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी मिलाएंगे और इसको पकाएंगे। जितना ही इस दाल को पकाएंगे उतनी ही ये टेस्टी लगेगी और एकदम स्मूथ पेस्ट लगेगा, एकदम बढ़िया मक्खन की तरह ये दाल लगेगी। इसको जितना ही पकाना है उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पे हमने मलाई दूध की निकाल ली है। अब ये मलाई जो है हम इसमें डाल देंगे और साथ में बटर भी डाल देंगे। अच्छा, जब मलाई और बटर डाल रहे थे तो कैमरा मेरे सामने था और इस कढ़ाई की तरफ नहीं था, इसलिए वजह से उसको सूट नहीं कर पाए। और अब इसमें जो है हमने सब डाल दिया है, हरा धनिया भी डाल दी है और ये दाल पक के तैयार हो गई है। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं और इसका तड़का बना लेते हैं। तो इसके ऊपर से तड़का लगाएंगे तो उसमें हम डालेंगे बटर और थोड़ा सा घी और इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और ये तड़का हमारा तैयार हो गया है। इसको हल्का सा चलाएंगे और हम अपने जो दाल बनाई है इसमें डाल देंगे और इसको थोड़ा सा चला देंगे। अब इसमें ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी मलाई। आप चाहें अमूल वाली ले लीजिए, नहीं तो आपके घर पे ताज़ी एकदम फ्रेश मलाई भी दूध में से निकाल लीजिए। और अब इसमें हरा धनिया और साथ में हरी मिर्च डेकोरेशन इसकी थोड़ी सी कर देंगे। तो हमारी ये दाल मखनी बनके तैयार है। अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आज की रेसिपी कैसी लगी है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा बटर रोटी बनाई है और साथ में राइस है और जीरा राइस बनाया था, तो ये है और हमारी थाली तैयार है। चलिए अब ये एक एक करके सबको दे देते हैं खाना। तो आप लोग ये ज़रूर बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कल मिलते हैं, बाय बाय।